अनुरूप की अपने मालिक से काफी कहा सुनी हो गई थी। मालिक ने उसे नौकरी से छुट्टी दे दी थी। अनुरूप बड़ा दुखी था और सोच रहा था,
घर में पहले ही गरीबी ने तांडव मचाया हुआ है। इस नौकरी से किसी तरह सबका पेट भर रहा था। बूढ़े माँ बाप की दवाई अभी भी नहीं ला पाया हूँ। घर जाते ही पिताजी पूछेंगे तो मैं क्या जवाब दूँगा? नहीं नहीं, मैं घर नहीं जा सकता। मैं कुछ समय अकेले में बिताना चाहता हूँ।
वह उदास शहर की सीमा के पास बने जंगल में चला गया। अपने जीवन के बारे में सोचते सोचते आगे बढ़ता जा रहा था कि तभी अचानक उसे एक आवाज सुनाई पड़ी और वह तुरंत पेड़ के पीछे छुप गया। उसने देखा आसमान से परियाँ उतर रही हैं और पीपल के बड़े पेड़ के पीछे जाकर गायब होती जा रही हैं। वह बुरी तरह से डर गया और सोचने लगा।
हे भगवान, अभी तक तो परियाँ कहानी में ही सुनी थी, आज आँखों के सामने भी दिखाई दे रही हैं। आखिर मेरे साथ हो क्या रहा है? अगर मैं किसी को ये बात बताऊँगा तो लोग मुझे ही पागल समझेंगे। लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा कि ये परियाँ पीपल के पेड़ के पीछे जाकर कहाँ गायब हो जाती हैं। ठीक है, कुछ देर इंतजार करता हूँ, उसके बाद देखूँगा।
अनुरूप वहीं छुपकर इंतजार करने लगा। उसे याद आने लगा कि किस प्रकार दुकान के मालिक ने उससे क्या-क्या कहकर उसकी बेइज्जती की थी।
तुम दो कौड़ी के नौकर हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि मेरी कुर्सी पर बैठकर सो गए? तुम्हारी जगह ये जमीन है। अगर कुर्सी पर बैठना है तो मेरे बराबर बनकर दिखाओ, वरना अपना ये काला मुँह दोबारा मत दिखाना। अगर मेरे बराबर बन गए तो मैं अपनी बेटी की शादी तुम्हारे साथ कर दूँगा।
अभी वह यह सब सोच ही रहा था कि अचानक उसे पीपल के पेड़ के पीछे से फिर आवाज सुनाई देने लगी और एक-एक करके परियाँ पेड़ के पीछे से निकलकर आसमान में उड़ने लगीं। सभी परियों के चले जाने के बाद अनुरूप पेड़ के पीछे गया तो उसने देखा कि पेड़ पर बैठा एक पक्षी गाना गा रहा था। मैं हूँ परी लोक की चिड़िया, नहीं मैं ऐसी वैसी, जो मुझको देख सके नहीं सबकी किस्मत ऐसी।
पर मुझे तो तुम दिखाई दे रही हो।
अच्छा, तो तुम जो चाहो मांग लो, क्योंकि मुझे वरदान है, जो मुझे देख सकता है मुझे उसकी इच्छा पूरी करनी पड़ती है।
मैं बहुत दुखी हूँ और किसी ऐसी जगह जाना चाहता हूँ जिसे देखकर सब भूल जाऊँ।
आम्र फट धोखा हट, खोल दरवाजा फटाफट। पीपल के पेड़ की जड़ में नीचे जाने के लिए सीढ़ियां दिखाई देने लगी।
देख क्या रहे हो, जाओ और सब भूल जाओ। और यह कहकर पक्षी उड़ गया। अनुरूप सीढ़ियों से नीचे पहुंचा तो हैरान रह गया। जमीन के अंदर बहुत ही खूबसूरत दुनिया थी। चारों तरफ परियां उड़ रही थीं, पर सभी बड़ी उदास थीं। तभी परी सैनिकों ने उसे गिरफ्तार कर लिया। अनुरूप, तुम भूमिगत परीलोक में आ गए हो। वह रास्ता परीलोक का रास्ता है। एक राक्षस ने पूरे परीलोक को भूमि के अंदर कैद किया हुआ है। इंसानों को यहाँ आने की इजाजत नहीं है।
मैं गलती से यहाँ आ गया हूँ, कृपया मुझे वापस जाने दें।
परियों की रानी बोली, अनुरूप, तुम सीधे साधे आदमी हो, तुम्हारे लिए यहाँ से दूर रहना ही अच्छा है। जाओ, अपने घर जाओ और यहाँ मत आना, वरना मुफ्त में मारे जाओगे। बाहर जाकर किसी से इसकी चर्चा भी मत करना। फिर परी रानी ने जादू से उसे वापस भूमिगत परीलोक से बाहर निकाल दिया। अनुरूप जब वापस आ रहा था तो उसने पेड़ पर बैठे उस जादुई पक्षी को पकड़ लिया।
अरे वाह, ये तो अनोखा पक्षी है, इंसानी भाषा बोलता है। इसे बेचकर बहुत पैसे मिलेंगे, यही ले चलता हूँ।
और वह पक्षी लेकर बाजार में बैठ गया। वह यह देखकर हैरान रह गया कि आने जाने वाला कोई भी ग्राहक उसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। अचानक एक खूबसूरत सोने की बग्गी उसके पास आकर रुकी और उसमें से दुकान मालिक की बेटी, जो अनुरूप को बहुत पसंद करती थी, नीचे उतरी। अनुरूप, तुम यहाँ पर क्या बेच रहे हो? तुम्हारे पास तो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा।
आज आपके पिता ने मेरा बहुत अपमान किया है। लगता है इसी क्रोध के कारण आप मेरा मजाक उड़ा रही हैं। मेरे पीछे इतना खूबसूरत पक्षी रखा हुआ है, क्या आपको पक्षी दिखाई नहीं देता?
तुम कौन से पक्षी की बात कर रहे हो अनुरूप? तुम्हारे पीछे तो कोई पक्षी भी नहीं रखा। उसकी बात सुनकर अनुरोध को बड़ा ही क्रोध आया और उसने पास में बैठे सब्जी वाले से कहा,
लो भैया सुनो इन अमीरों की बातें, क्या तुमको भी मेरे पीछे रखा हुआ चित्र दिखाई नहीं दे रहा? अरे अनुरूप भैया, मैं पिछले कई घंटों से तुम्हें देख रहा हूँ, तुम चुपचाप अकेले ही यहाँ बैठे हो और कौन से पक्षी की बात कर रहे हो? तुम्हारे पीछे तो कोई पक्षी नहीं। हाँ हाँ, कोई पक्षी नहीं है, तुम भी इस अमीर लड़की से मिले हुए हो।
और रास्ते में जाने वाले एक यात्री से पूछने लगा।
अरे भैया जी, क्या आपको मेरे पीछे रखा हुआ ये खूबसूरत पक्षी दिखाई नहीं देता?
कौन सा पक्षी तुम्हारे पीछे? <laughs> मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा।
अब अनुरूप बड़ा परेशान हो गया, क्योंकि उसे पक्षी साफ दिखाई दे रहा था। यहां तक कि वह मनुष्य की बोली में गाना गा रहा था। मैं हूं परी लोक की चिड़िया, नहीं मैं ऐसी वैसी, जो मुझको देख सके नहीं सबकी किस्मत ऐसी। अनुरूप ने किसी से कुछ भी नहीं कहा और चुपचाप पक्षी को लेकर अपने घर चला गया। अरे अनुरूप, तुम कहाँ चले गए थे? सुबह से घर में खाने पीने के लिए कुछ भी नहीं है बेटा, बहुत भूख लगी है। तुम अपने साथ ये कैसा पक्षी लेकर आए हो? माँ की बात सुनकर अनुरूप के मन में यह शांति हुई कि माँ को पक्षी दिखाई दे रहा है।
माँ, आज दिन भर की यही कमाई है।
माँ ने जैसे ही पक्षी को छुआ, वह फिर गाने लगा। मैं हूँ परी लोक की चिड़िया, नहीं मैं ऐसी वैसी, जो मुझको देख सके नहीं सबकी किस्मत ऐसी। पर मुझे तो तू दिख रहा है। अच्छा, तो तुम जो चाहे मांग लो, क्योंकि मुझे वरदान है, जो मुझे देख सकता है मुझे उसकी इच्छा पूरी करनी पड़ती है। चल हट मुआ, मुझे क्या देगा? मैं अपने परिवार के लिए पेट भर भोजन चाहती हूँ, और भला क्या चाहूंगी? दे सको तो सोने चांदी का महल दे दो, हीरे जवाहरात के गहने दे दो, नौकर चाकर से घर भर दो। माँ के कहने की देर थी कि अनुरूप की छोटी सी झोपड़ी एक सोने चांदी से बने चमकते महल में बदल गई। माँ का पूरा शरीर हीरे जवाहरात के गहनों से भर गया। पिताजी और अनुरूप के कपड़े भी राजसी हो गए। घर में बहुत से नौकर चाकर उनके आसपास घूमने लगे और उनकी सेवा करने लगे। यह देखकर अनुरूप बहुत डर गया और सोचने लगा,
मैं तो चोरी से इस जादुई पक्षी को ले आया था। अगर परियों को पता चल गया तो बेमौत मारा जाऊंगा। जल्दी से जल्दी इसे वापस पहुंचा देता हूं।
पर तभी उसके पूरे घर को परियों की सेना ने घेर लिया और उसे बंदी बना लिया। वह डर से कांपता हुआ बोला,
मुझसे क्या भूल हुई है?
अनुरूप, तुम्हें कुछ भी नहीं पता। जो पक्षी तुम चुरा के लाए हो वह जादुई है और उसमें हम परियों की शक्तियां कैद हैं।
अनुरूप ने अपनी मां की तरफ देखा तो मां बोली, अरे वह पक्षी तो मैंने पास वाली विमला को दे दिया है ताकि वह भी अपने घर को सोने चांदी का बना ले। तू तो जानता ही है बेटा वह कितनी गरीब थी। मैं अभी लेकर आती हूँ। जब वह विमला से पक्षी लेने गई तो लालची विमला बोली, अरे पागल तो नहीं हो गई? हम गरीबों के पास भला बोलने वाला पक्षी कहाँ से आएगा? परियों की राजकुमारी यह सुनकर बोली, तुमने अगर दो दिन में हमारा पक्षी हमें वापस नहीं दिया तो हम तुम्हें भूमिगत परीलोक में कैद कर लेंगे और अपना सेवक बना देंगे। परियों के जाने के बाद अनुरूप शहर के दरोगा के पास गया।
साहब, मेरे पड़ोसी ने मेरा जादुई पक्षी चुरा लिया है। वो भूमिगत परीलोक में रहने वाली परियां मुझे कैद कर लेंगी। दया करके मेरी रक्षा करें।
अनुरूप की बात सुनकर सभी लोग हंसने लगे और बोले, यह कोई मजाक करने की जगह नहीं है, यह पुलिस थाना है। तुम जाकर पागल खाने में अपना इलाज कराओ। <laughs> अनुरूप पीपल के पेड़ के पास जाकर रोने लगा। अचानक पीपल के पेड़ से फिर बड़ा रास्ता नीचे को जाता हुआ दिखा। अनुरूप नीचे गया और सारी बात महारानी को बताई और बोला,
आप मुझे कैद कर लीजिए, कोई मेरी मदद करने के लिए तैयार नहीं है।
उसकी सच्चाई को देखकर महारानी ने उसे जादुई छड़ी दी और कहा, यह छड़ी जाकर अपनी मां को दे दो और उनसे कहो कि उन्होंने पक्षी जिसको दिया है उसके सामने इस छड़ी को ले जाएं और बोले, पक्षी वापस जाओ, जिसने तुम्हें छुपाया हो उसकी खूब मार लगाओ, वह स्वयं ही हमारे पास आ जाएगा। अनुरूप ने ऐसा ही किया। परियों की रानी की दी हुई छड़ी ने विमला की खूब मार लगाई और पक्षी अपने आप परियों की रानी के पास पहुंच गया। परियों की रानी ने खुश होकर अनुरूप को वरदान दिया, जिस दुकान से तुझे निकाला गया है उससे भी बड़ी दुकान तेरे घर के बाहर बन जाएगी। अनुरूप जब घर पहुंचा तो देखकर हैरान रह गया। उसके घर के बाहर एक बहुत बड़ा मेडिकल स्टोर बना हुआ था और उसकी सच्चाई के कारण परियों ने उसे ऐसा तोहफा दिया था जिसने उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी थी। अनुरूप का मेडिकल स्टोर बहुत अच्छा चलने लगा, यहाँ तक कि उसके आगे और कोई भी मेडिकल शॉप ना चलती। एक दिन अनुरूप के दुकान मालिक आए और उन्होंने उसके पैर पकड़ लिए और बोले,
मेरी बिटिया से शादी कर लो।
सरल हृदय अनुरूप ने उनकी बात स्वीकार कर ली और दुकान मालिक की बेटी के साथ उसका विवाह हो गया और वह खुशी-खुशी अपना जीवन बिताने लगा।